दोस्तों नमस्कार, मुझे सब्सक्राइब करें और मेरे साथ बने रहें। दोस्तों मैं बताना चाहता हूं, जीवन का सच्चा साथी कौन हो सकता है? क्या आपने कभी सोचा है कि मेरे जीवन का सच्चा साथी कौन है? जड़ चेतन गुण दोषमय। जड़ का मतलब होता है पृथ्वी और जड़ का मतलब होता है माया और जड़ का मतलब होता है हमारे हमसे जो जुड़ी हुई वस्तुएं जितनी होती है वो जड़ कहलाती है। और चेतन का मतलब होता है भगवान से संबंधित, भगवान से जुड़ा होना, भगवान का ध्यान होना और भगवान का जो चेतन की अवस्था है वो भगवान की देन होती है, वो अदृश्य होती है जो दिखाई नहीं देती है। इसलिए जड़ जो है वो माया कहलाता है। और हम ये बात कर रहे हैं कि जड़ वस्तु जितनी भी होती है वो हमारे सच्चे साथी कभी नहीं हो सकते हैं। एक निश्चित समय के लिए हमसे उनका रिलेशन होता है। जैसे कि कुछ कामनाएं होती है, कामनाएं व्यक्ति की कभी समाप्त नहीं होती है और हमको जड़ से सुख नहीं मिलता है, जड़ से हमको शांति नहीं मिलता है। यह पृथ्वी को दुखालय कहा गया है, इसलिए पृथ्वी जड़ वस्तु है और जड़ वस्तु में कभी भी सुख की कामना नहीं करना चाहिए। सुख जो है वो चेतन में होती है। यदि आप चेतन का ध्यान करते हैं तो निश्चित रूप से आप जो है सुख की ओर जाते हैं और वो सुख की ओर जाते हैं जिसे कोई मिटा नहीं सकता है। वह आपके इस पृथ्वी पर ना रहने पर भी चेतन से यदि आप जुड़ जाते हैं तो वह सदा सदा के लिए बनी रहती है। इसलिए हमें अपने को भगवान से जोड़ना चाहिए, आपके इष्ट देवताओं से जोड़ना चाहिए, जो भी आपके गुरु हैं उनसे जोड़ना चाहिए। पृथ्वी में कोई भी चीज स्थिर नहीं होती दोस्तों, इसलिए हम खुद को चेतन से जोड़ें और चेतन भगवान है। अलग अलग धर्म ग्रंथों के अलग अलग इष्ट देवता हैं, जिसको भी आप मानते हैं वो आप उनको सिद्ध कहते हैं। हर धर्म के ग्रंथ हैं और ग्रंथों ग्रंथ जो हैं गलत नहीं होते हैं। करोड़ों वर्ष से चले आ रहे हैं, युगों से चले आ रहे हैं।
ऐसे धर्म ग्रंथों को हम अपनाएं जो इतिहास में अपना नाम है। और भगवान का मतलब वो होता है, चेतन का मतलब वो होता है जो भगवान कर सकते हैं वो कोई नहीं कर सकता है। भगवान जिस चीज को कर सकते हैं इंसान नहीं कर सकता, वही भगवान है, उन्हीं को हम भगवान कहते हैं, वही आत्मा के रूप हैं। आनंद ही आत्मा होती है। आत्मा को कोई देख नहीं सकता है लेकिन महसूस कर सकता है। यदि व्यक्ति के हाथ पैर दिमाग सब सक्रिय अवस्था में है तो ही वह चेतन अवस्था में होता है, और जब वह क्रिया नहीं करता कोई तो वह अचेतन अवस्था होती है, उसको अचेतन की अवस्था कहा गया है। इसलिए हमें सच्चा साथी वह है हमारे जीवन का जो हमको दिखाई नहीं देता लेकिन हमारे जीवन का सहारा बनता है। इसलिए चेतन की अवस्था ही हमारा जो चेतन है वह जिससे जुड़ा हुआ है वह ईश्वर है, वह भगवान है, वह ही हमारा सच्चा साथी है। हमें सदा उसी का स्मरण करना चाहिए। बोल कृष्ण भगवान की जय। दोस्तों नमस्ते।